हेलो आप सभी को पता चल चुका होगा कि UK PSC जी है ना गाइज पॉलिटेखनीक लेक्चरार के वेकंसी जो आपको सौट नोटिफिकेशन देखने को मिले थे उसका एक प्रॉपर नोटिस आ चुका है यहां पे सारी सबसे पहले समझते हैं कि यहां पर देख सकते हो सबसे मुख्य रूप से जो पॉर्षन है आपके दिमाग में होना चाहिए विग्यापन प्रकार्षन की चीथी 23 जुलाई लिखी हुई है यहां पर जो कि आज का दिन है यहां पर ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के अंतिम तिथी जो है बारह अगस्त है लगबग लगबग आपको बोल सकते हैं कि एक म करेक्शन है करेक्शन के लिए दिया है 18 अगस्त 27 अगस्त के बीच में यहां पर करेक्शन भी हो सकता है अगर आपसे कुछ गलती हो गई तो कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट के हां पर दिये हुए अभ्यारती है सुनिशित करने की ओनलाइन आवेदन पत्र भरने के अंति मेजर किया जाएगा बत्र बारागस से पहले आपके पास वो सारी होनी चाहिए है क्वालिफिकेशन रिक्तियों का विब्रण यहां पर कुल मिला के सबसे इंपोर्टेंट बात 526 पोस्ट है यहां पर 526 पोस्ट हैं पॉलिटेखनिक लेक्चर आरके और इस 526 पोस्ट में क कौन कौन सी ब्रांच है ब्रांच वाइज पोस्ट एक बर मैं फड़ा फड़ बताता हूं आपको सबसे पहले मेकैनिकल इंजिनियर्स के लिए 55 पोस्ट हैं आप पच्छपन देख सकते हैं और ग्रेड पे देख सकते हो यहां पे 5454 ग्रेड पे यहां पे लगभग लगभ सबस्ते हुए कि सर इस वेकेंसी में ग्रेड पे अच्छा है सैलरी अच्छी है कॉम्प्टीशन भी अच्छा होता है यहां पे आपको बहुत कायदे से पढ़ना पड़ेगा आपको भी पता है कि 54 ग्रेड पे की जौब कितनी आयमियत रखती है आपके लाइफ में यहां प समकत चुपाधी लिखा हुआ है हिंदी का ग्यान हो ऐसे व्यार्थी को वरिता दी जाएगी जो निमने के अरहता धारट करते हो संबंदित विशा में इसनात्यकुत्तर उपाधी और गेट क्वालिफाई किया हुआ होना चीए एक वर्स का अध्योगी करते हैं सैक्छी का अधिमानी अरहता के बात करते हैं यहां पर क्या क्या है सैक्चिक अरहता के उपरांत वरिता को उनके क्रमानुसार संज्यान में लिया जाएगा वरिता को समान होने प्रदेश सेना में दो वर्सों की नियुंतम अवधी तक सेवा किया हो और या फिर आपको देख सकते हैं कि NCC ग्राश्ट्रिक एडिट कोर्ड में उनका पार्टिसिपेशन हो वी अथवा सी प्रमाड़ पत्र हो आयु सी में देखिए नियुंतम आयु सी मह 21 वर से अधिनतम 42 वर से ही सभी में है यहाँ पर आप इलेक्रिकल इंजिनरींग में 57 पोस्ट संतावन पोस्ट यहाँ पर इलेक्रिकल वाले बच्चों के लिए यहाँ पर देखने को मिल रही है 57 और उसका जो है बागी वालिफ पोस्ट आगे बढ़े हैं इलेक्ट्रोनिक्स वाले बच्चों के लिए 29 पोस्ट है यहां पर और बागे सारी चीज़ें अल्मोस्स सेम है यहां पर देख सकते हूं सबसे अच्छी बात है तो लोकेशन उत्राखंट से लोग बिलाउंग करते हैं उनको पता ही है कितना प्यारी जगाया और वहां पर आपको जौब करने में कितना मजाएगा लेकिन हां जो अधर स्टेट वाले बच्चे हैं वह भी भर सकते हैं इस फॉर्म को और इसके लिए आप पो ऑफिशल वेबसाइट पर जाना है हां यहां पर रिजर्वेशन का क्रैटेरिया है जो उन बच्चों को दिया जाएगा जो स्टेट से विलॉंग करते हैं उत्तराखंट से विलॉंग करते हैं लेकिन अधर स्टेट वालों के लिए पौन फिलिंग में एक आप्शन लगाराइटी क्या होनिझे जहिए ओबशी बात है भारत के नागरिख है या पिर तिब्यती सरडार्थ्यों जो जर्न क्रैटेरिया होता है यहां पर मेंशन है और इसी के साथ आपको सारी कि सारी इंफ्रमिशन मैंने आपको यहां पर बताया हां अब इसका एक्जाम पैट important date, qualification, eligibility और ये सारी तमाम चीज़े जो notification में दी हुई हैं वो मैंने आपको बता दिया examination के लिए पढ़ना कैसे है कौन-कौन से portion पर फोकस करना है वो सारी बाते next वीडियो में करेंगे ताकि ये वीडियो बहुत लंबी हो और आपको टू दी पॉइंट चीज़े पता जल सके थैंक यू सो मच आई होप आपको अच्छी लगियों की information और किसी भी प्रकार की UKPSC से related कोई भी information चाहिए तो नीचे एक link होगा Google form का उसमें आप उस Google form को भर के सारी अपडेट ले सकते हैं थैंक यू सो मच बबाए टेक केर